कई साल पहले दूर एक गाउं में दो भाई रहते थे बड़े का नाम नोबू था, वो बहुत ही मतलबी और स्वार्दी था और छोटे का नाम हन्बू था, वो बहुत ही सच्चा और महनती था उनके माबाप के मरने के बाद सारी जैदाद उन दोनों को मिल गई उनकी वसीयत में ये लिखा था कि उनकी सारी जैदाद दोनों में बराबर बटे और दोनों एक साथ अमन और शांती के साथ रहने का वदा करें प्राद के वहाद के वहाद के वहाद के बादर नामपन आ राद के वहाद झाल किया बात है हाँ सारे नंबर मेरे हिसाब से आये है मतलब किसमत खुलने वाली है फिर से दुखसान हो गया маг ndong खाना खाने का समय हो गया है हांबो उने सारा चावल खत्म कर दिया है यह लोग दस लोगों का खाना आके ले कहते हैं मैग डॉंग, जल्दी करो. जानू, तुम इन लोगों को मेरे घर से बाहर कब निकालोगे? आखिर और कितना परदाश करूँ? तुम तो जानती हो, वो मेरा भाई है, मैं उसे यहां से नहीं निकाल सकता. तुम्हें तो पता ही है, कि मैंने अपनी मा से वादा किया था, कि मैं उसकी हमेशा देख भाल करूँगा. हाँ, मैं जानती हूँ, तुमने वादा किया था, पर कुछ भी हो जाए, अब इनसे चुटकारा पाना होगा. लेकिन मेरे माबाब की वसीयत का क्या होगा? हाँ, उन्होंने वसीयत कर रखी है, खैर जो भी हो, अपने भाई को घर से नेकालना मेरे माबाब की वसीयत के खिलाफ होगा, और उसकी परिवार की देखभाल में मैं कंगाल हो जाओंगा, भीक मांगने की नौपत आ जाएगी, यह भी कितने कम है, यह भी कितने कम है, मेरे पास बस इतने सही रेशन के कपड़े बचे है, मैं बरबाद हो गया, तुम बिलकुल बेवकूफ हो, तुम्हें वो वसीयत जला देनी चाहिए, इतना परेशान होने की क्या बात है, अगर हम वसीयत जला देंगे, तो उन्हें उठा के बाहर फेक सकते हैं, हम दोनों उ मुझे तुमसे एक बात कहनी थी, मुझे ऐसा लगता है तुम्हारे बड़े भाईया और भावी हमें इस घर से निकालना चाहते हैं, आज उन दोनों को मैंने इस बारे में बात करते हुए सुना है, ओ मेरी प्यारी, मुझे लगता है तुम उन्हें गलत समझ रही हो, फिर अगर वो यही चाहते हैं तो शायद हमारे पास और कोई रास्ता नहीं, सही कहा, बावजूद इसके, वो हमें किसी भी हाल में इस घर से बाहर नहीं निकाल सकते, क्योंकि हमारे माबाप ने वसीयत में ऐसा ही लिखा है, हां, क्या कहा, वसीयत जला देंगे, हां, मैंने अप मुझे वो वसीयत दूनकर मैकडॉं को दे नहीं होगी, बस यही एक तरीका है, जिससे उनका हक उन्हें मिल सके, हां, क्यून Ses tracks आपको बखसे बखसे को अचसे एका जचसे संच आट भजब पाक, वसियत यहां नहीं है किसी ने उसे चुरा लिया है जुप रहो शुँ… छुप जाप क्या हुआए मुझे लगता है कि तुम्हारे माभाप ने यह किया वो दोनों ही पूरोले वसियत लेकर चले गयू क्या तुम ये सुनकर खुश नहीं हो जानू बोलो मेरे माबाप ऐसा मत कहो मुझे लगता है कि मेरे माबाप ही होंगे सही कहा तुमने चुप रहो मरे हुए लोग चोरी कैसे कर सकते हैं ये हंगबु ही होगा यी तुम क्या कह रहा हो तुम जानती हो उसने शवावान वाला को पेहले ही बताया होगै कि हैंऐ तुम दोनों के ना के बीच में जादात का बट्वाला करने वाला हूं समझी तुम अब हम क्या करेंगे क्या करेंगे Parce रहार है और ऐसाप ध्या हाँ हाँ मेरी वसीयत क्या यही वसीयत है मुझसे मत पूछो कि उसे कैसे मिल गी वसीयत पर देखो वसीयत लेके सामने खड़ा है हमारे मेरे प्यारे भाईया मैं आपको यह वसीयत लोटाने के लिए आया हूँ यह तो कोई चाल है सच में और मुझे लगता है तुम यह जारा हूँ बस आप मेरे परिवार की दिखभाल करियेगा किस बात का इंतजार कर रहे हो बेवकुफ तो बताओ मेरे प्यारे भाई तुम्हे यह वसीयत कहां से मिली हां मैंने इस इस लिए दिया था ताकि अपना हिस्सा ले सकें बेवकुफ इसे मुझे दो अब मुझे उसके परिवार की देखभाल करनी होगी नहीं अब मुझे उससे वह दुबारा चुराना पड़ेगा मैं अभी तक नहीं समझा कि मेरे माता पिता की वजियत उसके हाथ कैसे लग गई यह मुझे कैसे पता वह लालची आदमी ज़रूर कुछ बुरा करेगा मेरा भाई खुद को बहुत चालाग समझता है उसे लगता है कि मुझे कुछ नहीं पता पर मुझे सब कुछ पता है सुनो यह कैसी आवाज है कैसी आवाज देखो मैंने उसे देख लिया क्या देखना है वो देखो तुम्हें वो निशान नहीं दिख रहे हैं वो देखो वहां ऊपर तक जा रहे हैं मैं उस बदमाश को छोड़ूंगा नहीं लोग उसे कोई पंगा नहीं ले सकता वो बेवकूफ पिल्ला हमेशा मेरे भाई होंगबू के आसपास घूमता रहता है तुम सही कह रहे हो वो बुडुक ही था बहुत हो गया बदमाश कहीं का उमीद करता हूं तु भूख से मरे पागल पिल्ला हम जरा देखो मेरे पास सिर्फ चावल के सो बोरे बचे हैं मुझे वो वसियत बरबाद करनी ही होगी और हंगबू को यहां से बाहर करना ही होगा मैं जानता हूं कि मेरा भाई बहुत अच्छा है पर मुझे यह करना ही होगा मेरे माबाप का पूरा व्यापार मेरी गलती है उससे कह दो कि मैं कंगनाल हो गया हूं और अब मैं उसके परिवार की देखभाल नहीं कर सकता हंगबू जी भाया बच्चे अपने माबाप के साथ रहते हैं पर जैसे ही वो शादिशुदा हो जाते हैं सबको उसी पैसे में गुजारा करना होता है जो वो कमाते हैं यही जिन्दगी है न और क्योंकि हमारी मा को मरे हुए तीन साल हो गए हैं इसलिए तुमें अब अपन बाई साथ मैं सिर्फ थोड़े समय के लिए काम से बाहर जा रहा हूं इतने कम समय में अपने परिवार के लिए खाने और रहने की विवस्ता कहा से करूंगा बेकार की बातें मत करो कभी तो जिम्मेदार आदमी की तरह बात करो मैं अच्छे से रहता हूँ क्योंकि मैं तुम्हें अपने मामले खुद ही समझने पड़ेंगे और इसके लिए तुम्हें एक कड़े सबक की जरुवत होगी बाई साब क्या आप हमारे माबाप की वसीयत भूल गए माबाप की वसीयत? तुम्हारे उस प्यारे पिल्ले पैड़क का बहुत बहुत शुक्रिया अब कोई वसीयत नहीं है मेरे पास अगर कोई वसीयत नहीं भी है तो हम दोनों जानते हमारे मादा पिता क्या चाहते थे मजाक मत करो तुम्हें जायदाद में से एक फूटी कोली नहीं मिली तो इल्जाम मेरे सर पे मत लगाओ मेरे भाई भाई साब मैं इतना चाहता हूँ कि आप कुछ समय के लिए पैड़क को यहां रख ले हाँ ठीक है मैं उसकी देख भाल कर दूंगा अब जाओ यहां से तुम्हें दिखतानी में वेस्त हूँ बेवकूफ आख अगर आप चाहते हो तो मैं चला जाओंगा पर आज मां की बर्सी मैं यहां रुखना चाहता हूं ठीक है फिर जिसा तुम चाहूं चिंता मत करू पैड़क। मैं तुम्हें यहां से लेकर जाओंगा। इसे मैं कहता हूँ एक बड़ी मचली। हाँ भाई साप, आज सुभह ही मैं इसे पकड़ा और मैं यह चाहता हूँ कि मां की बर्सी के खाने में इसे परोसा जाए। ठीक है एक अच्छा शिकार अगर तुम चाहो तो मैं से तीन सिक्कों में खरीच सकता हूँ। हाँ सेर्फ तीन। अगर इतनी बड़ी मचली गरिते तो तुम सिक्कां पांच सिक्क्य लगते। यह सौदा सच में अच्छा है। हाँ सही कह तुमने। एक बात याद रखिएगा भाई साब। आज हमारी आदर्णीय मा की पहली बरसी है। इसलिए यह हमारा नहतिक करतव्य है कि हम उन्हें सच्छे दिल से और पूरे मन से श्रद्धानजली दे। बिलकुल फिक्र करनी बन करो मैं सब कुछ समाल लूँगा। तुम तो जानते ही हो कि मैं कितना होशियार हूँ है। आपका बड़ा बेटा आपको बेतरीन चाय पेश करता है। वाह। तुम्हारा यह बेटा आज का दिन तुम्हारे नाम समर्पित करता है। आज के इस पावान आउसर पर हमने आपकी पसंद की तमाम खाने पीने की चीज़े बनाई है। स्वादिष्ट मीठे चावल, शहद्वाले चावल, तिल के लड़ू, और स्वादिष्ट केक, और भुनी हुई मचली। भुनी हुई मचली। आशा करता हूँ कि हमारे पूरवज इन स्वादिष्ट पकवानों से खुश होंगे। ये सब हमारे बेकार साथ ससूर की वज़े से झेलना पड़ रहा है। जब जिन्दा थे तब भी मुझे बहुत परेशान करते थे। पहुत पहुत जिन्दा रहा हुआ आशा गुन्बाव नबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनोबनो यह क्या हो रहा है सब कुछ उड़ा जा रहा है कोई मदद करो मेरी इसके लिए मैं बहुत मुसीवत में पड़ जाओंगा देखो तुमने क्या किया तुमने इसे खराब कर दिया बत्तमीज बच्चे कहिंके मेरी प्यारी मा अपने इस अभागे पेटे को माफ कर देना मैं चाहता तो नहीं था पर मजबूरी है इसलिए मैं तुम्हारी आखरी इच्छा को पुरी किये बगेर ही जा रहा हूं नहीं पता मैंने क्या किया मैंने चाहा बनू में अच्छा कहां पे रस्ता खो गया सब ठेक हो ये कोशिश किया ये कैहु रात है दिन कौन हल गया अंधेरा क्यो ऐसे चा गया पर में चलो आगे बढ़ो वक्त जाने कहां खो गया किया था जो वदा वो टोटा जाने असा क्यों हो गया खो गया है कहां पे दिशा ये कैसी रात है दिन क्यों ढल गया अंधेरा क्यों एसे चा गया फिर से आएगा दिन का हो जाना मैंट्डों का परिवार मुझे छोड़कर जा रहा है मुझे भी उनके साथ जाना है मैंट्डों तुम्हें कुछ खाना चाहिए इससे तुम्हें अच्छा महसूस होगा बस एक निवाला खालो खा लो तुम अच्छे बच के लिए कुछ नहीं कर सकते क्या तुम अपने भाई से हमारे बच्चे के लिए मदद नहीं मांग सकते मुझे यकीन है उन्हें अपर मुझे विश्ववास नहीं होता मेरा भाई ऐसे मोमोड लेगा जबकि मेरा बेटा भूका है ये बना जानू अब आप उस पुटुक के ताथ क्या करने वाले हो जो नहीं लगता वो ज्यादा देटिकेगा जिन्ता मत करो उसके बारे में मैं उसे किसाई को बेच दूँगा कोहने से पागल कुटे को खरी देगा बताओ ये लो तो मैं उस पिल्ले को घर से बाहर निकाल दूगा मैं तो कहती हूँ जल्दी ही उससे चुटकारा पालेना चाहिए अगर तुम्हें इतनी ही परिशानी है तो मुझे क्यों निकाल देती है तुम्हें पता है कि मुझे शुगर की प्रॉब्लम है तो फिर तुमसे इतनी ही उम्मीद रखता हूँ कि तुम अपना मूँ बं रखो बस भाई साब है हंगबू है हम देखा ज्यादा अच्छे बनने का नतीजा मेरे प्यारे भाई आपकी शाम शुभ हो और तुम हो कौन भाईया मैं हूँ आपका चोटा भाया हंगबू और ये बदमाश हंगबू कौन है भाईया मैं यहां अपने लिए नहीं अपने बेटे की मदद के लिए आया हूँ वो बिमार है और उसने काफी दुनों से कुछ भी नहीं खाया मैं जानता हूँ आप दयालू हो भाईया इस मौके पर हमारी मदद कर दीजिए और मैं वाद तुम होते कँ नो मुझसे मदद मांगने वाले जबकि तुम ने अपनी मुसिवते खुद बुलाई हैसे तुमारी हिम्मध कैसे मदद दिल कैसे हो सकते हो मुझे तो लगा हम सगे भाई है मुझे नहीं पता कि मेरा कोई सगा भाई भी है जानू ये बेचारा बहुत बुरी हालत में है क्यों ना इसे गोदाम से कुछ दे दे तुम्हारे पिताजी हमारे लिए चावल लाने के लिए अपने भाई से मिलने गए है वो जल्द आ जाएंगे तब बहुत अच्छा लगेगा और मुझे भूग भी लग रही है मा अगर तुम्हारा परिवार इतना ही भूगाई दिसे ले जाओ इसमें बहुत ज्यादा गोश मुझे भाशन मत दो सक्षम होते हुवे विदया कभाव ना रखना इंसानियत के खिलाफ है सच कहूँ तो वाकई में तुम एक शैतान हो तुम मेरे सामने कुछ भी नहीं हो जाओ तफाह हो जाओ कैसे आपका अपना भाई इतना निर्दय हो सकता है मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है हमारे पास तो कुछ भी नहीं है खाने के लिए हम इसे क्या खिलाएंगे कि फिक्र मत करो तुम हम कैसे भी कोई ना कोई रास्ता ढूंड लेंगे बस बर्रुसा रखो सब टीख हो जाएगा सुनो इसे ले लो यह तुम क्या कर रही हो यह तो वही सोने की अंगूटिय जो तुम्हारी मा ने दीती जब हमारी शादी हुई थी हम इसे नहीं खो सकते मेरी मा जहां भी होंगी देखकर खुश होंगी कि हमने इसका इस्तमाल परिवार को बचानी कि लिए किया है इसे ले में चेशना है वाजा है का ले इसी मिल जाएंगे लिए मट कर नेकरे मटके सिंपने मिल्हशा नीले पीले खरे गुलाभी मंटके सिंप खियतल पंगी सिंप खिये इसाईशनां आ यह कम से कम पांच सिखोंगी तो होगी तुम्हें इसके कितने पैसे चाहिए? मुझे पक्का पता नहीं है यह कितने की है देखो भई, मैं तुम्हें इसके तीन सिखे दूगा इसे बेतर कीमद तुम्हें कहीं और नहीं मिल सकती के लो रख लू तुमने समझदारी से काम लिया अपर अब मैं क्या करू एक दो तीन और ये आधा मेरे खायल से फेरी वाले ने पैसे गिनने में कुछ गल्ती की होगी उसने हमें ज्यादा ही दे दिये कि अपने नहीं आरा क्या करूं कि अपने का इंतिजाम करने दो फिर देखते हैं मेरी बात सुनो मैं भूका रहना पसंद करूंगा पर बेमानी कभी नहीं करूंगा हमें इस सिक्के को अलग रख देते हैं और मैं उस फेरी वाले को वापस लोटा दूंगा जब वो मुझे मिल पर यही करना खीक रहेगा ठीक है यह 8 सिक्के हैं जो मेरे मूल्धन है और यह 6 सिक्के ब्याज है जो मैंने किं जॉंग को उधर दिये थे और पैक्सो पैंक से मुझे कितने पैसे मिले हैं उसे 7 3 ही हो गए II कि इसमय इने का मेरा मुनाफा है एक्की सोने के सिके शान्दार कॉन कहता है जूर्म से कमाई नहीं होती है रस्टे कमाल सस्टे में रस्टे कमाल सस्टे में लेलो लेलो तैनलो लेलो रण्ग भी रंग रंग मचे लेलो कमाल ऊणार मच रहा है और क्यों सस्ते में इस बेकार आदमी के पास उतने ही पैसे जितने मैंने ब्याज से कमाए अभी सबक सिखाता हूँ मेरे सारे बटके तूट गए मैंने को कभी किसी के साथ पुरा लहीं किया अब मेरे पास कुछ लहीं बचा उसे लग रहा कि कोई हादसा हो गया है सुनिए एक मुसीबत हो गई है अब क्या हुआ मैंकडॉंग वो छोटा सिक्का ले गया जिसे अपने अलग रखा था मैंकडॉंग ने क्या किया यह सजा तुम्हारी पालाई के लिए है जितनी चोट तुम्हें लग रही है उस से ज्यादा तकलिफ मुझे हो रही है वो पैसे हमारे नहीं है तो मैं पता भी है तुम्ने क्या किया है शरम आनी चाहिए तुम्हें चीख है उसे माफ कर देजी है वह अग छोड़ा बच्च यह क्या है मैक डॉंग ने इसे चुवा तक नहीं वह इसलिए क्योंकि मैंने अपने लिए कुछ नहीं खारीदा और आप लोग बिना कुछ खाए पिये कितनी महनत करते हो हमारे लिए मुझे बता है आप लोगोंने कई दिनों से कुछ भी नहीं खाया है मेरे बच्चे मैक डॉंग वले ही यह तुमने हमारे लिए क्यों ना किया हो पर चोरी बुरी बात है हम इतनी कड़ी मैनत इसलिए करते हैं ताकि जो हमने लिया है वो लोटा सके मैक डॉंग मेरे बच्चे हाँ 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 तुम बजमाशो मेरे घर को गंदा करने के नुमारी हिम्मत कैसे हुई अब ही सबक सिखाता हूँ चलो भागो यहां से निकलो आभी प्यारी चिडिया कितने बड़े बड़े गर है इस गाव में और आप अपना गोसला मेरी छोटी सी जोपडी में बनाना चाहते हैं यह हमारे लिए सम्मान की बात है ंड़ें से शवल्त chemिर्ण के कितनी जोट्रिण कितनी अवे भी कितनी है र Mensch अपवें से क्था आप अगए हूँ हुई एक राध। झा एक रखके रखके रह रह प्झार प्रूंट वो बुर। ओर्षडी वाप जर्षडों हुआ है है पाड़िक इस सुनो क्या तुम थोड़ा सा रिशम का धागा लागर दोगी इस चिडिया ने अपनी टांग तोड़ी लिए हुआ बेचारी चिडिया कि इसके परिवार को बड़े से सापने मार दिया है और अभी अकेली बच गई है हम पुरी कोशिश करेंगे इसके देखबाल करने के हां सही कहां कि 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 पिता जी देखो वह उड़ रही है हमारी चिडिया उड़ रही है कि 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 क कि अब देखते हैं तुम्हारे पंग तुम्हें कितनी उचाएं तक लेकर जाते हैं जाओ उड़ो वह उड़ रही है अरे वा देखो वह कितना उपर उड़ रही है ये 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 बादलों में जाकर खूब मज़े करना ये कि अ मैं समझ गया तुम उनके साथ जाना चाहती हो मैं डॉन यहां पर तुम्हें कोई अलविता कहना चाहता है क्या वो चलिया जा रही है क्या वो चली जाएगी हाँ बेटे उसे अपने साथियों की पास जाना होगा हाँ सहीं कहा तुमने देखो जानू अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद वो हम लोगों को अलविता कहने आई है मा यह अलविता का मतलब क्या है मतलब उसे जाना होगा पर मा मैं नहीं चाहता कि वो जाए इसके मा बाप भाई बैन सब मर चुके हैं अब वो अपनी साथियों के बास जाना चाहती है अलविता प्यारी छीडिया आई-बाही वयारी व Inde किल marvelous किर बीजीप करिया कंव हुआ इबाह फ्रिका अव्म मिलेंग प्रिको उश्मी भुके बेलना क्राशँ है घिम बाइण एल्म इन् हम ओटकना है जोटी पंची उड़ गया वो घर की योर सफर ये लंबा है काफी पर तुमको है चलते रहना एक दिन मैं बड़ा होके उसके जैसा उड़ जाओ मुझको मिल जाएगा आशिया कोई सुरत होगी जिन्द की मनजिर आएगे सफर ये कट जाएगा एक दिन मन जे लजा जाएगी वो इनसान जिसका नाम हंभू है वो सच्चा और इमानदार है आपने सही कहां महारानी तुम्हारी मदद करने के बदले हमें जरूर उसे कुछ देना चाहिए हाँ सही कहा जहमत हूं मैं चाहती हूं कि यह जादूई बीच तुम उसके परिवार तक पहुचा दो ठीक है महारानी अब बहुत अच्छी है सर्दियों के बाद बहार का मासम आया मदद के लिए शुक्रिया उम्मीद करता हूं यह गर्मिया हमारे लिए और मुनाफ़ा लेकर आएंगी तो यह मैं क्या देख रही हूं हंग्भू जो चिडिया पिछले साल चली गई थी वह वापस लाटकर आई है क्या सच में मुझे पता था वह आएगी यह वह नहीं हो सकती वह यह है अरे वह यह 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 अपनी आखों पर यकिन नहीं हो रहा है यह वह है जो पिछले साल यहां से चला गया था हां देखो पिताजी उसके चोच में कुछ है हां वो क्या है हो सकता है महा देखो वो नीचे गिरा रही है इससे ध्यान से देखो कितना आजीब दिखता है यह तो कद्दू के बीच जैसा दिखता है पर यह सोने जैसा क्यों चमक रहा है इसका मतलब क्या है मुझे लगता हमें इसे बगीचे में लगा देना चाहिए अगर यह इस बीच को यहां तक लाया है तो जरूर कोई बात होगी हो गया अब बस हमें सिर्फ इंतिजार करना है लेकिन ध्यान रहे हमें पानी देते रहना होगा हां जरूर हम देखो कद्दू का पेड़ कितना बड़ा हो गया है ना है है यह कद्दू तो हमारे घर से भी बड़ा है और हाँ याद आया कल फस्लों का तूहार है तो हम बच्चों को कल यही खिलाएंगे तो हम आप्छा ख्याल है क्या हुआ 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 है हमारे इतने बड़े कद्दू को देखकर पुरा गाउं चकेट जाएगा जीरे धीरे आई चलाए धीरे धीरे आई चलाए इसको काटेंगे मिलके खाएंगे कद्दू ये कटेंगे मिलके खाएंगे जीरे धीरे धीरे आई चलाए धीरे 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 आई चलाए इसको काटेंगे मिलके खाएंगे कद्दू ये कटेंगे मिलके खाएंगे कद्दू ये कटेंगे मिलके खाएंगे पिता जी अंदर से कुछ आवाज सुनाई दे रही है शायद कद्दू हमसे कुछ कहना चाहता हो मुझे अंदर से कुछ अजीव आवाज सुनाई दे रही है हाँ मुझे वहाँ हाओ को अजड़ हाओ का बाओ कर दो तुम तुम कर दो हुआ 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 है हुआ है और यह किसका घर है हंबू मुझे नहीं पता है कि वह देखा चुडिया क्या वह वही चुडिया है जो हमारे घर आया था यह नहीं हो सकता है हुआ है यह वही है हाँ यह हमारे चुडिया है यह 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 क्या है हाँ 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 बहुत खूब सुरत है देखो मेरे कपड़े जैसे में राजकुमार लग रहा हूँ कर दो नियुक्त खूब सुनिये हमारे बच्चे को देखिए कितना प्यारा लग रहा है ना इते समझ मनी आ रहा इतने अच्छे कपड़े और यह गर क्या यह हमारा है हाँ यह हमारा है मैं सच्प सपना देख रहा हूं हां चिडिया अच्छा तुम चाहते हो मैं तुम्हारे पीछे आओ भगवान कितना प्यारा है कितना सुन्दर है यह कितना प्यारे क्नि शेकी प्यारे यह कितना सुन्धा झाया हो दि남 यह क्यों यह जहरा उन्वपर शारां सुन्रारे कितना प्यारे आउर धर मैं आप Audio कि देखो जैसे चावल के पहार हां सही कहां लेकिन हम इतना सारा चावल और रेशम एक साथ इस्तमाल नहीं कर पाएंगे तुम बिल्कुल सही कह रही हो यह इतना ज्यादा है कि हम इसे हमारे गाहों के गरीब लोगों में बाठ सकते हैं क्यों सही कहा ना मैंने अगर तुम सारा चावल बांद लोगे तो तुम क्या खाओगे अपनी भी सोचो फिक्र मत कीजिए दादा जी हमारे पास बहुत है अब हमारी चिंता मत कीजिए मैं बाठ कर खाने में विश्वास रखता हूं तुम एक वाकई में बहुत दयालू इंसान हो तुम तो मेरे बेटे जैसे हो आपका शुक्रिया इतनो अच्छा कपड़ा मैंने जिंदगे में कभी नहीं देखा आप मेरी पोती असली रेशम की कपड़े पहनेगी आप फिक्र मत कीजिए दादी मा हमारे पास बहुत सारे रेशम है ये मेरा सौभाग यह है दुबारा जरूर आईएगा आपका बहुत शुक्रिया आपकी मदद के लिए बहुत बहुत शुक्रिया क्या तुमने कहा कि अचानक से हंगबू बहुत अमीर हो गया है हां सही है और ये बात सारे गाउंवाले जानते हैं के सच में हंगबू बहुत अमीर हो गया है सारे गाउंवालों को रेशम के कपड़े और सबसे का ओूँ हम भू तुम्हारा भाई आया है मुझे अंदर आने दो कौन है छोटे राजकुमान मुझे माफ करना ताउजी आपका स्वागत है क्या यह कोई मजाक है हमारे गर में स्वागत है भाई साप हमारे गर में स्वागत है हम्हार ाओ । । । । आखिर ये सब चल क्या रहा यहां पर हाँ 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 अजए देखो देखो मेरी प्यारी मेरे क्या लाया हूँ मैं इसे हंबू घर्शे चुला कर लाया हूँ यह तुम क्या उठा के ले आए हो तुम्हें यकीन ने होगा इसके अंदर कितना माल बना है यह देखो यह शुद्चान्दी से बना है बस इतना ही नहीं मैंने उसका राज भी जान लिया है कैसा राज ठीक है ध्यान से सुनो वो है एक चिडिया एक चिडिया हूं उमीद करता हूँ कि बहुत सारी चिडिया यहां पर घोसला बनाएंगी अब तक आई क्यों नहीं हूं हे नोपू तुम उपर क्या कर रहे हो क्या उपर का तापमान सही है हां चिडिया का इंतजार कर रहा हूं हां हंग्बू को चिडिया ने बहुत सारी दौलत दे दी अब नोपू भी वैसा ही करना चाहता है शराबी कहीं के मैं कितना खुशनसीब हूँ कि आप मेरे घर पर आईं आपका बहुत-बहुत स्वागत है सब कुछ उम्मीद के मुताबिक हो रहा है बस एक साप और चाहिए मेरी प्यारी एक साप है अब ही जाओ देर मत करो मेरी किसमत ही खराब है कि मैंने आइसा साप पकड़ा जिसे चिडिया ही पसंद नहीं है हुआ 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 चलो भी साप अब चिडिया को डस भी लो अले नहीं लगता है मेरे बस काम नहीं है यह बहुत दर्द हो रहा है और तुम काम कटम के भी रहा कहां जा रहे हो है मान भी जाओ साप महोदे इस उम्र में सेहतमन होना भी आसान नहीं है कितने बेवकूफ हो तुम तुम यह ताप ने काट लिया अब मैं क्या करूंगे चांत हो जाओ नुबू सब ठीक हो जाएगा तुम चाहते थे कि वो साप उस पक्षी को काटे पर उसने तुम है ही काट लिया क्या मतला है तुम्हारा यह कहने का कि मैं शान्त हो जाओ मुझे दर्द हो रहा है एक दम बच्चे है हम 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 हो समझ गया एक तर्कीब है हाँ बोलो जो काम साप से करवाना था उसे मैं खुद करूंगा अब हुँँँट हुँँँट एपुँ हुआ हुआ पर जाऊ थिव कि हुऊं तॉ बुरा हुआ उस बुरे साप ने तुम्हारे पैर के तोड़ दिया सच मुझ बुरा हुआ मेरी प्यारी दुलारी क्या तुमें एक रेशम का धागा लेकर यल्दी से यहां आओगी बेचारा छोटा सा पक्षी इसके साथ ऐसा किस ने किया है बताओ बेवकूफी मत करो कहो कि साप ने किया है मुझे भी लगता है ये काम उसी गुस्से वाले साप ने किया है देखो प्यारी चिडिया अगर तुम मेरे भाई के लिए एक बीज ला सकती हो तो मेरे लिए कम से कम पाश ले आना समझ गई तुम सोचकरी कितनी खुशी हो रही कि जब चिडिया बीज लेकर वापस आएगी तो कद्दों में से कितना धन निकलेगा मैं कद्दों का राजा मैं कुछ भी कर सकता हूँ मैं इस दुनिया का सबसे अमीर आदमी बन जाओंगा हुआ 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 तुम वहां पर क्या कर रही हो उसकी डान तोट रही है बेगूफ बुरी बिल्ली बुरी अरे यहां क्या हो रहा है इस बेकार की बिल्ली ने उस प्यारी चिडिया को खाने की कोशिश की एसी बिल्ली को तो मर जाना चाहिए ऐसी बेकार की सौ बिल्ली यों को तो मैं इस प्यारी चिडिया पर कुर्बान कर सकता हूँ अलविदा प्यारी चिडिया हमेशा खुश रहना और हमारे मेवी पीच लेकर आना अगर नोबु को भी बीच चाहिए तो तुम ये बीच उस तक पहुचा दो अजीब बात है वो पांच की जगा एक बीच लेकर आई है जरूर ये बीच कुछ खास होगा खड़े खड़े देखते मत रहो जाके उसे जमीन में लगाओ हाँ क्यों नहीं क्यों नहीं अरे सुनो जल्दी जाओ और पारी लेकर आओ इंतजार का वक्त नहीं है क्या अपनी बक्वास बंद करोगे अहान आत्मा आप चो भी करना लेकिन मुझे उस हंगबू से ज़्यादा ही देना मुझे उससे ज़्यादा ही चाहिए जय हो देखो तो जरा किनी जल्दी बड़ा हो गया अब जाओ जल्दी से पानी लेकर आओ यहां बैठी मत रहो इल्कुल मज़ा आ गया अब तुम बहुत जल्दी आमीर औरत बनने के लिए तैयार रहो तैसमें मज़ा आएगा एक दो तीन तीन यह तो बहुत लखी नंबर है मेरे लिए हम हंगबु से भी ज्यादा अबीर बन जाएंगे देखो एक ही दिन में कितने बड़े बड़े फ़ल लग गये हैं है ना नोबु हाँ एाँ हाँ हा हाँ हुआ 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 हु बैठे मत रहो यहां आओ एक बड़े कद्दू को काटना है तुम्हें एक और काम का जिन और याद रखना बहुत होश्यारी से काटना होगा इसे मुझे जाधा पैसा मिलेगा तो मस्दूरी भी जाधा मिलेगी तुम काम के जिनता मत करो हम संभाल लेंगे रच शत्bug कंई सहुआ दिए और शाधार घर ममें जीवन में पहली वाल देखा तुम्हें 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 का देव पाऊंगा जो तुम्हें मुझे गल्ति से दिया था शेंग बहुत बुरा लग आप कि मुझे माफ कर देना क्या कहा तुमने नहीं यह नहीं हो सकता मुझे माफ कर दो मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हारा फाइदा उठाया आप ऐसा मत कहो जो भी तुम्हारे दिल में था तुमने मुझे कह दिया कोई बात नहीं जल्दी करो जल्दी करो कद्दू काटो आज बहुत महनब का काम है थोड़ा आराम चाहिए ध्यास से करो चलो जल्दी करो काटो इसे पुरा दिन नहीं है मेरे पास बहुत ही जल्दी तुम दोनों जश्न बनाओगे और बहुत ही जल्दी मैं भी अमीर हो जाओंगा जल्दी करो जल्दी करो कदू काटू आज जल्दी करो जल्दी करो कदू काटू आज चलग अजय, इरो कुछार दया बम आャव रखना सै हुआ है चलो आजा हमला नोबू तुम्हारे लिए खबर है तुम एक लाल जी इंसान हो चावल गोदां में बन करके हमें भूका मार दिया तुम्हें क्या लगता है तुम्हें सही किया और इसकी सजा यह है कि तुम्हें हमें सौचावल के ने ओड़े देने होंगे अभी इसी वक्त क्या मैं साउचावयल के बोरे तुम्हें कैसे दे सकता हूँ जबकि मेरे पास खुद के खाने के लिए कुछ नहीं है इसलिए तुम्हें कदू लेकर आया हूँ मैं तुम्हें भीख मांगता हूँ मुझ पर दया करो तुम्हारा बहुत हैसान होगा मुझ पर दया करो दया करो क्या मैं तुम्हें बेवकूफ दिखता हूँ बोलो मैं और मेरे साथी तुम्हा च्पाया हुआ चावल ढूंग लेंगे ठीक है साथियो ढूंते हैं अरे यह क्या हो गया बद्बूदार है वह हमारा सारा चावल ले गया बर्बाद हो गया चला आप दूसरा कद्दू काड़ते हैं उम्मीद करता हूँ उससे मेरी किसमत खुल जाएगी यह दूसरा मेरी किसमत जरूर खुल देगा तुम दोना किसका इंदार कर रहे हो किसी चमतकार का तुम दोनों घब रहो मत मैं सच कह रहा हूं इसमें से कोई चुआ नहीं निकलने वाला चलो भी क्या तुम्हें और पैसों की जरूरत नहीं है इन पैसों से तुम बहुत सी शराब खरी सकते हो चलो ले लो ले भी लो तुम्हें क्यों की खयब लगता तो है हाह फ्याँ क्यों साब्णल silुब अध्याग। चिदा क्यों साब्छा क्यों से तुम्हें में शर्त लगा सकता हूं कि ये नीला धुआ एक खुबसूरत नीले रेशम में बदल जाएगा पहले कर्दू में से कितने सारे चू है निकले और दूसरे में से इतने सारे सादों निकल आए हम तुम्हें यहाँ पर कुछ बताने आए है कि तुम्हें मौत के सजा मिलती है क्योंकि तुम्हें अपने मादा-पिता के इच्छा का अनाधर किया है तुम्हें नर्व जाने के लिए चुना गया है, लेकिन हम तुम्हारे लिए दुआ कर रहे हैं पूरे तीन साल हमने दुआ मांगी लालची इंसान, अब तुम्हें अपना सारा रेशम हमें देना होगा तुकि हमारे सारे कपड़े खतम हो गए है, समझ गए पर महान साधुओं मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मेरे पास रेशम का एक तुकड़ा तक नहीं आपको देने के लिए, सच में चुप हो जाओ बेवकूफ इंसान, तुम्हारे हिम्बत कैसे हुई हमारे अधेश का उलंगन करने की माफ कीजिए महान साधुओं मुस पर दया कीजिए बहुत देर हो चुकी है ठीकर, तुम्हारी सजा है कि तुम्हे इस गरम तेल की खड़ाई में चाना लुका जल्दी करो, अब मेरे पास वक्त बहुत कम है मुझे मुझे यहां ला गया मेरे पास कुछ रेश्रम है मैं अभी आपको लाकर देता हूँ यह लो यह भी लो और यह भी लो नहीं मेरा रेश्रम इमानदारी से कहता हो मेरे पास और कुछ नहीं है हम तुम्हे आशिरवात देते हैं तुमारे परको के नाम पर फिर कभी जूट मत बोला शुक्रिया शुक्रिया हाँ और रुको सब्सक्राइब क्या हुआ रुको मैं नहीं नहीं लोगा दूमा अब इतक्से बड़ी चीज तो तीसरे कंदु में से आने वाली अब हम तुम्हारा काम नहीं करने वाले चाहे तुम हमें कितने भी पैसे दो मेरी बात तो सुनो वापस आओ अब हम लोग क्या करेंगे मुझे समझ नहीं आया गरबड क्या हुई थी अभी तक कि सबसे बड़ी चीज तो तीसरे कदू में से आने वाली है इसका मतलब है आखरी कदू में खजाना है हाँ नहीं तीसरा और आखरी मौका मैं अच्छी तरह जानता हूं इस बड़े कदू में खजाना चुपा हुआ है छोड़ दो नोबू मैं इसे परेशान हो चुकी हूं खजाने और बीज की बातों को भूल जाओ उठो और मेरी मदद करो या मेरे रास्तत हट जाओ देखो कितना बड़ा और ठोस है इसका मतलब इसमें बहुत बड़ा खजाना चिपा हुआ है कर दो दोड़ा है नमुम्किन यह तो बिल्ली का भूत है दो दो प्यारी बिल्ली मुझ पर दया करो मैंने तुम्हें हमेशा एक रानी की तरह पाला था क्या तुम सब कुछ भूल गई हो के तुम्हें याद है ना कि हम तुम्हें दूद पिलाते थे हमेशा तुम्हारे साथ खेलते थे बेटा क्या प्रेब है थेष् Nep क्यादिक पुम्हें वहाद प्यादिक पाला लखबिस शो रहादिक प покуп झाल, करोप पाल, करोप टेकों पाल, करोप बाल, करोप। इंदोती व् supreme है खिर fluffy करोप वाल, करोपा झाल का करूं मैं यहां चिप्या का हूँ तुम अंदर बता हूँ वो हमाला घर बरबाद कर रही है वो अही हुआ कि लाँ यहे लो अःटके न वो च्तार कि लाँ कि लाँ सब हो पाँ कि लाँ लाँ बाँ जी हाँ रहाँ लाँ कि लाँ कि लाँ बहो допत… समगत मोगए अया बहँ बहु हुआ और इस तरह से मतलबी और स्वार्थी नोबू की जिन्दगी खत्म हुई सच्चा और मेहनती हंगबू अपनी लंबी जिन्दगी खुश्यों के साथ जिया और इसलिए ऐसा कहा जाता है कि सच्चाई हमेशा बुराई को मात देती है अगर बुरा करोगे तो उसका अंजाम भी बुरा ही होगा और जो सच्चा होगा उसे आशिरवाद मिलेगा अगर बुरा बुरा ही होगा झाल झाल